अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. I hope आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे और जी मैं भी आ गई हूँ springrolls की रेसिपी के साथ। चूँकि ये मैंने नहीं रोल करना था, मैंने नहीं पट्टी बनानी थी तो इस वजह से जो है ना फिर मैंने फिलिंग रेडी की है और मेरी भाभी ने इसको फिल अप किया और फिर हम सबने मिल के इसे इंजॉय किया। fillings जो है वो मैं आपके साथ आज दो तरह की शेयर करने वाली हूँ, chicken bread की भी और springrolls की भी। तो सबसे पहले जो है ना वो मैं बनाने लगी हूँ springrolls की फिलिंग। इसके लिए मैंने ले लिया है थोड़ा सा ऑयल और इसमें मैंने चॉप करके रख ऐड कर दिया है प्याज। सब्ज़ियाँ आपने जो है ना वो पहले ही काट के रख लेनी है फ्लेम ऑन करने से पहले ही, ताकि आपका जो है ना कटिंग वाला काम वो ख़त्म हो जाए। अच्छा, चॉपर में या ग्रेटर में नहीं कर रही है, सारी सब्ज़ियाँ आपने हाथ से जो है ना वो कट करनी है। और ये जो प्याज जब तक सौटे हो रहा है मैं आपको वेजिटेबल्स दिखा देती हूँ। मैंने julienne कट किया है carrot, कैबेज, साथ में julienne ही capsicum है। और ये थोड़ी सी मैंने मैकरोनी भी जो है ना वो बॉईल कर ली थी ताकि जो है ना रेशो प्रॉपर हो जाए, थोड़ी सी शिमला मिर्च कम थी तो उसको एडजस्ट करने के लिए, नमक मिर्च एडजस्ट करने के लिए मैंने इसमें ऐड कर दिया थोड़ी सी मैकरोनी, जो सबसे स्मॉल साइज़ है ना वो वाला मैंने लिया था। अब मैंने इसमें ऐड कर दिया है soya sauce. और ये भी हर चीज़ आपने पहले ही मेज़र करके अपने पास रख लेनी है ताकि सब्जियों पे कोई इफ़ेक्ट ना आए, वो उनको ज़्यादा जो है ना हीट ना लगे। अब इसमें मैंने ऐड कर दिया है थोड़ी सा नमक और थोड़ी सी काली मिर्च। तो फिर मुझे याद आया कि मैं फ़ौरन से जो है ना चिकन भी ऐड कर दूँ ताकि उसमें भी जो है ना इक्वली नमक और मिर्च जो है वो मिक्स हो जाए। बॉयल्ड और shredded chicken है वो भी मैंने ऐड कर दिया है, नमक मिर्च भी ऐड हो गई है। अब मैंने इसमें ऐड कर दिया है मैकरोनी बॉयल्ड और ठंडी। और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद जब थोड़ी सी जो है ना शिमला मिर्च का अपना ओरिजिनल सा ब्राइट सा जो होता है ग्रीन कलर वो निखर के सामने आ जाएगा ना, तो फिर मैंने इसमें ऐड कर दिया है काटा हुआ हरा प्याज। और उसके बाद उस आपने इसको सिर्फ दो मिनट जो है ना चलाना है, मुसलसल आपने इसे चलाते रहना ताकि जो है ना सब्जियां वो लगे नहीं। और मीडियम टू स्लो ही रखना है अपनी आंच को, बहुत ज़्यादा तेज़ भी ना हो और बहुत लो भी ना हो कि सब्जियां अपना पानी छोड़ दें। अब आपने जब इसे रोल करना है तो उससे पहले आपने मेक श्योर करना है कि जो भी आपका मटेरियल है वो बिल्कुल ठंडा हो। तो मैंने इसे ठंडा होने के लिए रख दिया। अब जी आ जाते हैं दूसरी फिलिंग की तरफ। यहाँ पे भी मैंने ले लिया है, आप चाहें तो बटर भी ले सकते हैं, मैंने लिया है देसी घी। तो और उसमें चॉप करके मैंने ऐड कर दिया है प्याज। जब तक वो हो रहा है तब तक मैंने chicken bread के लिए जो ब्रेड है उसका maida वो मैंने मेज़र करके रख लिया। आपने मेक श्योर करना है कि प्याज जो है ना वो बर्न ना हो, बस हल्का सा सोते हो तो मेज़र करके पहली चीज़ें आपने रेडी रखी होंगी तो फ़ौरन से आप ऐड कर देंगे इसमें maida. वाइट सॉस जो है ना ये वो रेडी हो रही है फिलिंग के लिए, chicken bread की फिलिंग के लिए। फ़ौरन से आपने इसे मिक्स कर लेना है, बस इतना कि जो है ना maida की जो हल्का सा कच्चापन वो निकल जाए, बर्न नहीं आपने इसको होने देना। उसके बाद आपने इसको जो है ना, अगर आपको लगे तो कि दूध थोड़ा देसी घी कम है या बटर कम है तो वो आप ऐड कर सकते हो। उसके बाद भूनने के बाद मैदे को आपने इसमें ऐड कर देना है milk और फ़ौरन विस्क कर देना है ताकि लम्प्स जो है ना वो बिल्कुल भी ना बने।
अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी नमक और काली मिर्च। तंदूरी मसाला इसमें अभी ऐड नहीं करना, वो बिल्कुल लास्ट पे ऐड होगा। उसके बाद आपने इसको विस्क करना है, एक बॉयल आएगा तो ये फ़ौरन से जो है ना थिक हो जाएगी सारी फिलिंग। इसमें अब ऐड कर देंगे हम जल्दी से वेजिटेबल्स जो हमने मेयर करके चिकन और वेज वेजेस रखी हुई हैं। अगर आप इसमें चाहें तो क्या गाजर भी ऐड कर सकते हैं, वो हल्की हल्की क्रंची क्रंची सी आती है, वो बहुत मज़ा आता है उसका। मैं जो यूज़ कर रही हूँ, मैं कर रही हूँ बंद गोभी, चिकन और वो बॉयल्ड मैकरोनी और साथ में है capsicum. आप चाहें तो इसी पॉइंट पे गाजर भी ऐड कर सकते हो julienne कट करके। इसको एक दो बॉयल्स आएंगे तो ये जो है ना मिक्सचर ये थिक सा होने लग जाएगा। तो जब ये थिक होना स्टार्ट होगा तो तब मैं इसमें ऐड करूँगी तंदूरी मसाला। उससे बड़ा प्यारा सा कलर आ जाता है फिलिंग का और टेस्ट तो लाजवाब ही हो जाता है ना उसके साथ। वो ज़रूर ऐड करना है, बिल्कुल फीकी फीकी सी ये अच्छी नहीं लगती है। इसके साथ बड़ा एग्जैक्ट सा जो है ना बैलेंस होके टेस्ट आता है। जब तक हमारी ये वाली फिलिंग जो है वो रेडी होगी और रेडी होने के बाद ठंडी होगी, तब तक जो है वो springrols वाली फिलिंग ठंडी होगी थी उसको आपने फिल कर लेना। इसको भी आपने ठंडा कर कर ही यूज़ करना है, गरम गरम आपने ब्रेड में ऐड नहीं कर देना कि जल्दी है तो गरम गरम नहीं, ऐसे नहीं, आपने इसे ठंडा करके तो फिर ही आपने इसे ब्रेड में फिल करना है और फिर बेक करना है। जब आप springrolls की फिलिंग बनाएंगे ना तो उसको आपने बनाने के बाद ढक्कन नहीं उसके ऊपर रख देना, उसको आपने हिलाते रहना है और ठंडा करना है। ये नहीं कि आप उसे कवर करके रख दो तो फिर भी सब्जियां जो है ना वो पानी छोड़ देंगी। अच्छी तरह उन्हें ठंडा होने देना है। आप चाहें तो जो बाज़ार वाली होती है ROLL PATI जो पैकेट में आती है, आप वो भी यूज़ कर सकते हो, मगर आ, हमने जितनी बार भी यूज़ किया ना वो एक दूसरे से अलग ही नहीं होती है, अलग होती है तो शेप में ही नहीं होती है। तो फिर ये भाभी ने घर पे ही रोटियां बनाई थी। मैदे में थोड़ा सा नमक और पानी डाल के उसकी DOUGH बना लेनी है और फिर उसे आप चाहे सिंगल सिंगल बेल लो और पतली पतली सी रोटी उसकी बना के तो आप उसे सेक लें तवे पे दोनों साइड से। और यहाँ पे मैदे की, मैदे का और पानी का जो घोल बना लेते हैं ना लई सी, वो बना के तो आपने इस तरह से उसे रोल कर लेना है ताकि जो है ना वो खुले नहीं, ना ही तेल अंदर जाए ना ही फिलिंग बाहर निकले। और बहुत परफेक्ट जो है ना ये रोल बने थे, क्रिस्पी और फ्राई भी भाभी ने ही किए थे शायद इसीलिए अच्छे बने थे। फ्राइंग टाइम पे भी आपने फोकस करना है ताकि ना बहुत तेज़ आंच हो ना ही तेल पहले गर्म हो। स्लो टू मीडियम स्लो ही आप आंच रखेंगे और पंद्रह से बीस मिनट लग जाते हैं इन्हें फ्राई होने में। और जो जो साइड टर्न नहीं हो रही होगी उसको आपने पकड़ के खड़े रहना है चिमटे के साथ, ताकि दूसरी साइड भी जो है ना वो उस पर भी अच्छा सा कलर आए। अब मैंने यहाँ पे मैदे में जो मेयर करके रखा हुआ था उसमें मैंने डाल दिया है नमक, चीनी और instant yeast. अगर आपकी, आपको लग रहा है कि ख़राब होगी तो आप पहले नीम गर्म पानी में डिज़ोल्व करके देख लें, रेस्ट दें उसे थोड़ा सा, अगर उस पर झाग बन जाए तो फिर मैदे में ऐड करें। उसके बाद मैंने ऐड कर दिया है इसमें कुकिंग ऑयल और साथ में मैंने दूध जो है वो नीम गर्म पास रखा हुआ था। इन आपको सारी जो है ना क्वांटिटी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।
मैंने नीम गर्म दूध के साथ ही पानी भी नीम गर्म कर लिया था। मुझे अंदाज़ा था कि इतना सा जो है ना पानी वो DOUGH के लग जाएगा। अब मैं इसको थोड़ा थोड़ा पानी और दूध का मिक्सचर जो है ना वो ऐड कर रही हूँ नीम गर्म। और ये नीम गर्म ही होना चाहिए गर्म नहीं होना चाहिए। तो उसके बाद इसको मैं मिक्स करती जा रही हूँ, उसको DOUGH की फॉर्म दे देंगे। आपने इसकी नीडिंग का बहुत ख्याल रखना है, बहुत अच्छे से नीड करना है। नाइन टू टेन मिनट्स आपको लग जाएंगे काउंटर टॉप पे डालने के बाद। जब आप जब आप इसे अपने पाम के साथ दबा दबा के करेंगे ना नीड, तो फिर नाइन टू टेन मिनट्स आपने करना है ताकि इसकी स्मूथ सी DOUGH हो, उसमें लम्स वगैरह ना हो, तो फिर ही वो अच्छे से बेक होगी। और जब आप उसे बेलेंगे तो वो बेली भी जाएगी, वरना वो फिर जो है ना वापस आ जाती है। आप उसे बेलेंगे वो अगर वो फिर शॉर्ट सी हो जाएगी, उस तरह से नहीं, आप उस तरह अच्छी नहीं लगती फिर ब्रेड। आपने इसको अच्छे से जो है ना वो नीट करना है। हाथों को आप ऑयल वगैरह लगा लें और साथ में थोड़ा सा जो है ना खुशक आटा या सॉरी maida वो भी छिड़कते जाएं ताकि जो है ना बहुत अच्छे से जो है ना स्मूथ सी DOUGH आपकी रेडी हो जाए। एट टू नाइन मिनट्स जो है ना वो आपको काउंटर टॉप पे से रख के बैंग भी करना होगा और अच्छे से जो है ना रोल भी करना होगा। और फिर अब आप ये देखते जाओ कि ये कितनी स्मूथ होती जा रही है, काउंटर पे चिपक भी रही है मगर फिर ख़ुद ही उतर भी जाती है। तो ये बहुत अच्छा सा इसका टेक्सचर जो है ना वो आ गया और हैंडल भी हो जाएगी जब आप इसको बेलेंगे। अब आपने बोल को भी ग्रीस कर लेना है, DOUGH को भी ग्रीस करना है अच्छे से ऑयल के साथ। और फिर इसको आपने नीम गर्म जगह पे प्रूफ होने के लिए रख देना और इसको फ़ौरन कवर ज़रूर कर देना है ताकि ऊपर जो है ना वो क्रस्ट सी ना बने। फ़ौरन जो है ना आपने इसे कवर करना है और फिर प्रूफ होने के लिए रखना है। और माशाल्लाह माशाल्लाह सारे रोल्स और सारे समोसे ये भाभी ने भर दिए हैं माशाल्लाह। कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि किस किस को ये काम बहुत मुश्किल लगता है, मगर खाने में तो ऑब्वियसली सबको ही पसंद होते हैं। अब फ्राइंग की ड्यूटी जो है ये भी भाभी की ही है क्योंकि मैं इतनी पेशेंसली खड़े होके फ्राई भी नहीं कर सकती। ओके, अब यहाँ पे जो है ना DOUGH हमारी प्रूफ हो गई है। अफ्तारी का टाइम जो है वो बिल्कुल नज़दीक है तो इसलिए फ्राइंग शुरू हो गई है। साथ साथ मैं अब इन्हें बेक कर होने के लिए भी रख दूँगी। डबल करने के बाद इसे पंच डाउन किया, उसके बाद मैंने इसे अच्छे से फ्लोर पे बैंग किया और अब फ्लोर पे नहीं काउंटर टॉप पे। और अब मैं इसको ना इक्वल साइज़ के मैंने इसके जो है ना नाइफ़ से पेड़े बना लिए हैं। इन पेड़ों को भी आपने जो है ना वो कवर करके ही रखना है, इन पे क्रस्ट नहीं बननी चाहिए। और अब मैं इसमें जो है ना मैंने इसको बेल लिया तो और सेंटर में मैं इसमें रखूँगी फिलिंग। आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी डिज़ाइन बना लें, वो ब्रेड वाला जो होता है वो बना लें। आ, मैंने जो मुझे ज़्यादा कन्वीनियंट लग रहा था, मतलब कि मुझे जो लग रहा था कि जल्दी जल्दी बन जाएगा, वो यही था कि इस तरह से एक तरफ से फोल्ड किया, एक तरफ कट्स लगाए और कट्स को फोल्ड वाली साइड के ऊपर कर दिया। अभी आप देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। तो और मैंने इसको बेक किया था एयर फ्रायर में, और अगर आप चाहें तो पतीली में भी बेक कर सकते हैं। पतीली को आपने प्री हीट करना है और फिर बेक करना है आपने इसको ट्रे में रख के। नीचे अगर आप वैक्स पेपर रखें या बेकिंग पेपर रखें तो वो ज़्यादा अच्छा है, उससे ज़्यादा अच्छी नीट लुक आती है। तो ऊपर मैंने जो है ना वो स्प्रिंकल कर दी है सफ़ेद तिल और थोड़ी सी कलौंजी, बहुत अच्छी और प्यारी सी लुक आती है इसके साथ। आप चाहें तो अगर आपने पतीली में इसको बेक करना है ना तो अंडे की जर्दी में थोड़ा सा दूध ऐड करके उससे ब्रश करिएगा।
वरना अगर आप इसको एयर फ्रायर में या अवन में बेक कर रहे हो तो पूरे अंडे को अच्छे से फेंट के तो आप उसे ब्रश कर सकते हो। अच्छा, एयर फ्रायर में ऊपर वाली साइड से हीट जो है ना वो आती है, तो मैंने पहले एक साइड से बेक किया, फिर उसके टर्न करके तो फिर मैंने उसको नीचे से वो घी लगा के तो दोबारा बेक किया। मैंने किया था 180 पे फाइव टू सेवन मिनट्स इसे मैक्सिमम लगे थे और इतनी प्यारी लुक है इनकी रोल्स की और chicken bread की माशाल्लाह, और सबको बहुत पसंद आया था। आप भी इसे अपनी इफ्तार पार्टी के लिए या अगर कोई वन डिश पार्टी है तो ज़रूर इसे ट्राई करिएगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।